बीजेपी नेता पंकज मित्तल के ऑफिस में हम इस समय मौजूद है, जो स्थित है बीस सेक्टर मंदिर मार्केट में, और यहाँ पर जिला उपभोक्ता फोरम के पूर्व अध्यक्ष ए के सरदाना जी एडवोकेट ने इक्कीस हज़ार रुपये CM corona fund relief fund में इन्होंने विधायक जी को चेक सौंपा है और इक्कीस हज़ार रुपये पीएम कोरोना रिलीफ फंड में इन्होंने विधायक जी को चेक सौंपा है। और हमें पता चला, हम यहाँ पर पहुँच चुके और विधायक जी को हमने लपक लिया कुछ सवालों के जवाब जानने के लिए। तो सबसे पहले लीला राम जी, आपका स्वागत है kaithal breaking tv में।
नमस्कार जी।
जी, सबसे पहला सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जो रणदीप सिंह सुरजेवाला लगातार धरने प्रदर्शन कर रहे हैं, चाहे वो गोला चीका हो, मतलब लगातार किसानों के साथ धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, आपका इस पर क्या कहना है?
सर्वप्रथम मैं अपनी तरफ से, भारतीय जनता पार्टी परिवार की तरफ से अनिल कुमार जी सरदाना एडवोकेट का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने आज अपने नेक कमाई में से पीएम रिलीफ फंड में और हरियाणा के सीएम रिलीफ फंड में इक्कीस इक्कीस हज़ार रुपये के चेक दे करके जो अपनी कृपा दृष्टि या गरीबों के प्रति सहानुभूति प्रकट किया, मैं उसके लिए उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। जहां तक आपने जिक्र किया रणदीप सिंह सुरजेवाला जी का, वो तो मैंने आपके माध्यम से पहले भी कहा था कि अपनी जेब मिटा रहे हैं, उनके पास आज कोई काम नहीं है, क्योंकि कांग्रेस पूरे हिंदुस्तान में, हरियाणा में बुरी तरह से फेल है। सुरजेवाला जी कोशिश कर रहे हैं, छटपटा रहे हैं, धरने प्रदर्शन करने की कोशिश करते हैं, परंतु आपने देखा होगा पिछले दिनों वो चीका में गए थे, चीका में उनके धरने पर ग्यारह आदमी भी नहीं थे, इसलिए उनके धरने प्रदर्शन का कोई औचित्य नहीं रह जाता।
दूसरा सवाल सर मेरा ये है कि विपक्ष होने के नाते चलो आलोचना करना, सत्ता का, सत्ता पक्ष की आलोचना करना ये बनता है जहाँ तक देखा जाता है, लेकिन वहीं जो रामपाल माजरा जी हैं वो बीजेपी में हैं और वो भी सरकार की नीतियों से, योजना से कहीं ना कहीं खफा नजर आ रहे हैं, इस पर आपका क्या कहना है? आप दोनों पार्टियों में, आप दोनों कभी एक पार्टी में थे, आपका बताइए सर।
रामपाल माजरा जी भी हमारे कैथल जिला के नेता हैं, बड़े नेता हैं, और मैंने उनकी कोई इस प्रकार की स्टेटमेंट तो नहीं पढ़ी है।
नहीं सर, हमने इंटरव्यू लिया था, उस दौरान उनसे बातचीत में ये सब सामने निकल करके आया था।
देखो, वो तो रामपाल माजरा जी ही उसका उचित जवाब देंगे, मैं उनके बारे में तो ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता क्योंकि वो मेरे से भी सीनियर हैं। अगर उनकी कोई झेप होगी तो मुख्यमंत्री जी से मिल सकते हैं, अगर उनमें कोई रोष है वो सरकार के सामने अपना रोष प्रकट कर सकते हैं मिल करके, और अगर उनकी कोई शिकायत भी है उसको दूर किया जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं।
जी, अगर बातचीत करें लीलाराम जी, लोगों का जो विपक्षी जो लोग हैं, जो कार्यकर्ता, उनका ये कहना है कि इस समय पे जो कोरोना महामारी है, लोगों के साथ विधायक होना चाहिए था, घर पर नहीं।
नहीं, आपने देखा होगा हम तो पिछले साठ पाँच पैंसठ दिन से लगातार लोगों के बीच में जाते हैं। सारी जितनी भी कैथल की, मैं आपके माध्यम से पुनः कहूँगा कि सामाजिक संस्थाएं हैं, धार्मिक संस्थाएं हैं, उनका सबका भी धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने जिस प्रकार से पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर कैथल की सामाजिक संस्थाओं ने, कैथल के लोगों ने जहां इसमें बढ़ चढ़ करके भाग लिया, सहयोग दिया, एक भी आदमी को एक टाइम के लिए भी भूखा नहीं रहने दिया, उसके लिए धन्यवाद करना चाहूँगा। और हम खुद अपनी टीम के साथ सभी सामाजिक संस्थाओं को साथ मिले, वहाँ पर जा कर के उनको अप्रिशिएट किया, उनका धन्यवाद करके आए कि आपने आज इस दुख की घड़ी में जो समाज में अपनी एक मिसाल छोड़ी है उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है।
जी, तो ये थे हमारे साथ विधायक लीलाराम जी, जिनको सभी विधायक के साथ साथ भाई भी लगाते हैं, भाई लीलाराम जी। और कुछ सवालों के साथ मैं लीलाराम जी से पहुंचा और उन सवालों पर लीलाराम जी का क्या कहना है ये आप सभी ने सुना। तो बने रहे आप हमारे साथ kaithal breaking TV. मैं हूं सन्नी प्रजापति।